SUBSCRIBE करें Hindi news चैनल को और सबसे पहले न्यूज़ पाने के लिए घंटे को ज़रूर दबाएं। ये बिल्कुल फ्री है।
Tata Motors ने गिनीवा मोटर शो में अपनी इलेक्ट्रिक कार Altroz EV पेश कर दी है। साथ ही इसकी डिटेल भी उपलब्ध कराई है, जिसके मुताबिक यह कार भारत की पहली प्रीमियम Hatchback इलेक्ट्रिक कार होने का दावा कर रही है। इसे अगले साल यानी 2020 में launch किया जाएगा। टाटा की मोटर्स की इलेक्ट्रिक मोबिलिटी बिजनेस की प्रेसिडेंट शैलेश चंद्रा ने मुताबिक कंपनी देश में 25 से 20 जगहों पर इलेक्ट्रिक वाहन बेचने की योजना बना रही है। टाटा अभी भारत में टिगोर इलेक्ट्रिक बनाती है। ज़्यादातर कारें सरकारी ऑर्डर पर सप्लाई की जाती है। शैलेश ने संकेत दिए कि अल्ट्रोज के आने से पहले कंपनी कुछ और इलेक्ट्रिक वाहनों की घोषणा कर सकती है। Tata Motors सरकारी विभागों के लिए इलेक्ट्रिक बस और छोटे कमर्शियल वाहन बनाने पर भी फोकस करेगी। अल्ट्रोज इलेक्ट्रिक व्हीकल के रेगुलर अल्ट्रोज कार के साथ अल्फा प्लेटफॉर्म पर बनाया जाएगा। टाटा ने कार की टेक्निकल स्पेसिफिकेशन के बारे में खुलासा किया है। इसमें कार में परमानेंट मैग्नेटिक एसी मोटर होने का दावा किया गया है, जो कि सिंगल स्पीड गियरबॉक्स के साथ आएगी। इस कार की बैटरी 1 घंटे में 80% तक चार्ज होने की संभावना है। Tata Motors के मुताबिक कार की लॉन्चिंग के वक्त तक बैटरी परफॉर्मेंस को और भी दुरुस्त किया जा सकता है। यह कार सिंगल चार्ज में करीब 25 से 300 किलोमीटर तक चली जा सकती है। इलेक्ट्रिक व्हीकल की राह में अभी चार्जिंग इंफ्रास्ट्रक्चर के बड़ा बाधा है, लेकिन साल 2020 तक इसे ठीक किया जा सकता है। यह एक 7 सीटर कार होगी, जिसकी लंबाई 4000 mm और चौड़ाई 1700 mm और ऊंचाई 1500 mm होगी। साथ ही व्हील बेस 2500 mm का होगा। कंपनी की ओर से कार में काफ़ी स्पेस होने का दावा किया जा रहा है। कार के Interior को ऐसा डिज़ाइन किया गया है जो 7 सीटर होने के बाद भी आरामदायक होगा। इस कार की लॉन्चिंग से MarutiSuzuki वैगनार EV और Hyundai कोना EV को झटका लग सकता है जब ये launch होगी। तो दोस्तों, हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं आपको ये टाटा की Altroz EV electric car कैसी लगी। इस वीडियो को लाइक करें अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो, और ऐसी ही और वीडियो देखना चाहते हो तो हमारे चैनल Hindi news को SUBSCRIBE करें और जितना हो सके इस वीडियो को शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों।